हाय स्टूडेंट्स, इस ट्यूटोरियल वीडियो में हम पढ़ने चल रहे हैं कि जो Unorganised सेक्टर में एम्प्लॉयड हैं, यानी कि जो वर्कर्स Unorganised सेक्टर में काम करते हैं, जिसके बारे में हमने पिछले ट्यूटोरियल में पढ़ा था डिटेल में, तो उनको कैसे हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, how to protect these workers in unorganised sector. क्योंकि ऑर्गेनाइज सेक्टर में श्योरिटी होती है, कई रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं, लेकिन Unorganised सेक्टर में ऐसा नहीं होता। तो आइए देखते हैं क्या लिखा है। The organise sector offers job that are the most sought after. देखिए, ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब्स ऐसी अवेलेबल होती हैं जिनको सबको तलाश होती है। सबसे ज़्यादा लोग चाहते हैं कि हमें ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब मिले, that is called sought after. अगर आपको किसी बड़ी कंपनी में काम करना है, माइक्रोसॉफ्ट है या ओरेकल है या गूगल है या अमेजन एटसेट्रा है, तो अच्छा खासा पेमेंट देती हैं, people want to work for them. लेकिन सब प्राइवेट सेक्टर और साथ ही साथ ऑर्गेनाइज सेक्टर की जॉब्स हैं। But the employment opportunities in the organise sector have been expanding very slowly. लेकिन ऑर्गेनाइज सेक्टर में जो employement अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो कम अवेलेबल हैं और धीरे धीरे इंक्रीज करती हैं, मतलब ये समझ लीजिए कि कम है। It is also common to find many organised sector enterprises in the unorganised sector. और ऐसा भी आपको देखने को मिलेगा कि कई ऑर्गेनाइज Sectors Unorganised सेक्टर के अंतर्गत भी काम करते हैं। मीन्स कि जिसे लाइसेंस लेके, टैक्स देके और रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करके जो बिजनेस चलाना चाहिए, तो क्या करते हैं कि वो उनसे बचने के लिए Unorganised सेक्टर में उसी लेवल का बिजनेस स्टार्ट कर देते हैं। और ऐसी स्थिति में गवर्नमेंट के पास डेटा उपलब्ध होता नहीं है और इसलिए दे अडॉप्ट स्ट्रेटजीज, ऐसे ऐसे तरीके अपनाते हैं, इवेड टैक्स, टैक्स बचाते हैं और रूल्स एंड लॉज को फॉलो करने में कोताही करते हैं। कौन से लॉज? जो लेबर्स को, लेबरर्स को प्रोटेक्ट करते हैं। As a result the large number of workers are forced to enter the unorganised sector. तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में कम अपॉर्चुनिटीज़ होने की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो वर्कर्स हैं वो Unorganised सेक्टर में एंटर करते हैं, वहाँ की जॉब्स को करते हैं, which pay very low salary, जो बहुत ही लो सैलरी देते हैं और उनका एक्सप्लॉयटेशन भी वहाँ होता है अक्सर, और फेयर वेजेस नहीं मिलते हैं, उनकी अर्निंग्स लो होती हैं और उनकी जॉब रेगुलर नहीं होती है, सिक्योर नहीं होती है और उनको अदर बेनिफिट्स भी नहीं मिलते हैं। इसके लिए आप जाके पिछला ट्यूटोरियल वीडियो देख लीजिए, ये सारी चीज़ें वहाँ पे एक्सप्लेन की गई हैं कि इसका मतलब क्या होता है, वही यहाँ पे रिपीट किया गया है। Since the nineteen nineties it is also common to see a large number of workers losing their jobs. Nineteen nineties के बाद से ऐसा भी देखने को मिला है कि बहुत से वर्कर्स हैं जो जॉब करते थे उनकी नौकरी छूट जाना, वो भी किसमें, ऑर्गेनाइज सेक्टर में। अभी जैसे कोविड नाइन्टीन के समय में जब ये वीडियो बनाया गया, अब तो एक साल लगभग उसको हो रहा है धीरे धीरे, और सिचुएशन इंडिया में अच्छी हो रही है, रिकवर हो रही है, स्कूल्स कॉलेजेस खुले हुए हैं, लेकिन इसी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के समय में कितने ही लोगों की जॉब जो है वो चली गई, क्योंकि वो प्राइवेट सेक्टर में वर्क करते थे। ऑर्गेनाइज सेक्टर में होते हुए भी कंपनी ने उन्हें निकाल दिया, क्योंकि they were not able to Continue giving them salary. तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में भी जॉब छूट जाती हैं। These workers are forced to take up jobs in the unorganised sector. तो ये आके Unorganised सेक्टर में वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं और अर्निंग्स कम रहती हैं। अब उदाहरण के लिए एक हलवाई ने दुकान खोली हुई है और रोजाना मान लीजिए उसकी दसियों हज़ार की इनकम होती है, लेकिन कहाँ वो रजिस्टर्ड है, कहाँ गवर्नमेंट के पास उसका डेटा है, उसके यहाँ जो लोग काम कर रहे हैं कोई मेडिकल बेनिफिट देगा, कैजुअल लीव देगा, मेडिकल लीव देगा, प्रोविडेंट फंड देगा, क्या देगा वो, जबकि बिजनेस उसका इतना अच्छा खासा चल रहा है, लाखों की इनकम उसकी महीने की है, कोई टैक्स भी उसे नहीं देना है कि वो इनकम टैक्स देने जा रहा है। ऐसी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं जो छोटे छोटे कोचिंग इंस्टीट्यूट स्टार्ट हो जाते हैं। ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जो Unorganised सेक्टर में होती रहती हैं, वर्कर्स उसमें काम करते हैं, लगे रहते हैं और उनकी भी लाइफ किसी तरह चलती रहती है। हेंस इस वजह से besides the need for more work, ज़्यादा ज़्यादा काम की ज़रूरत तो ही है, there is also need for protection, लेकिन वहाँ पे काम करने वाले लोगों के प्रोटेक्शन, उनकी सुरक्षा का भी सवाल है, उनको सपोर्ट करने की भी बात एक इशू है जो Unorganised सेक्टर में काम करते हैं workers. Who are these vulnerable people who need protection? ये वल्नरेबल पीपल कौन है जिन्हें प्रोटेक्शन चाहिए? वल्नरेबल का मतलब जो बहुत जल्दी प्रभावित हो जाए, जिस चीज़ से प्रभावित हो जाए उसके प्रति वो वल्नरेबल कहलाएगा। यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि सिचुएशन से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले लोग in the rural areas the unorganised sector mostly comprises of land. जब से अगर हम रूरल एरियाज़ की बात करें कि गांव देहात में क्या स्थिति है, तो वहाँ पे जो Unorganised सेक्टर है उसमें कौन लोग होते हैं? लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर्स होते हैं, जिनके पास ज़मीन नहीं होती और वो खेती पर काम करते हैं और उन्हें पैसा मिलता है काम करने का। रूरल एरिया में Unorganised सेक्टर में स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स भी होते हैं, जिनके पास ज़मीन तो होती है लेकिन कम होती है। शेयर क्रॉपर्स एंड आर्टिजन्स हैं। शेयर क्रॉपर्स जो दूसरे की ज़मीन पे काम करते हैं और फसल का कुछ हिस्सा अपने पास रखते हैं और लगभग आधा हिस्सा वो ओनर को दे देते हैं ज़मीन के। आर्टिजन्स हैं जो चीज़ें बनाते हैं, जैसे कि वीवर्स हैं, कपड़ा बुनने वाले, ब्लैक स्मिथ्स हैं, लोहार जो लोहे का सामान बनाते हैं, कारपेंटर्स हैं जो लकड़ी का सामान बनाते हैं, और सोनार। Nearly eighty percent of the rural households, यानी लगभग गांव में जितने भी घर होते हैं, हाउस होल्ड्स परिवार होते हैं, उनका एट्टी परसेंट जो है इंडिया में वो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स कैटेगरी में आते हैं, जिनके पास बहुत कम जोत है, बहुत कम लैंड होल्डिंग्स हैं। These farmers need to be supported, इन्हें सपोर्ट की आवश्यकता है। और कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? एडिक्वेट फैसिलिटी दे सकते हैं। अब किसानों को क्या चाहिए? सीड्स चाहिए, खेती में काम आने वाले इनपुट्स चाहिए, क्रेडिट चाहिए यानी कि लोन चाहिए और स्टोरेज फैसिलिटी चाहिए। हम उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं आसानी से कम पैसे में। और इसके बाद अगर उनका प्रोडक्शन हो जाए तो उसे मार्केटिंग आउटलेट चाहिए कि कहाँ पे ले जाकर बेचें, उसकी भी प्रॉपर चैनलाइजेशन उसका होना चाहिए। तो इस प्रकार से फार्मर्स को प्रोटेक्ट किया जा सकता है। अब जैसे उदाहरण के लिए जो किसान हैं उनके लिए इंश्योरेंस स्कीम होती है, जिसे हम कहते हैं क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम, ठीक है। इन्हें किसान क्रेडिट कार्ड्स दिए जाते हैं, ओके। साथ ही जो किसान सम्मान निधि है जो टू थाउजेंड रुपीज़ फ़िलहाल यही स्थिति है, हर क्वार्टरली में दिए जाते हैं। इनके लिए ई मंडियाँ स्थापित की गई हैं मार्केटिंग आउटलेट के रूप में। और भी तरह तरह के प्रोग्राम्स हैं जो गवर्नमेंट चलाती रहती है। सब्सिडीज़ इन्हें मिलती हैं अगर वो एग्रीकल्चर इनपुट्स खरीदते हैं, इम्प्लीमेंट्स खरीदते हैं तो गवर्नमेंट हेल्प करने की कोशिश करती है। सीड्स इन्हें उपलब्ध कराए जाते हैं जिनमें सब्सिडी मिलती है। खाद समय पर मिल जाए, नहरों में पानी उपलब्ध कराया जाता है। तो ये मैंने एग्जांपल दिया कि इस प्रकार से जो फार्मर्स हैं उनको प्रोटेक्ट किया जा सकता है। अब आती है बात अर्बन एरियाज़ की, शहरी इलाकों की। तो वहाँ पे फार्मर्स तो आपको मिलेंगे नहीं। तो Unorganised Sector में कौन कौन लोग शामिल हैं? उसमें मेनली वर्कर्स हैं, जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री पे जो छोटे छोटे घरेलू या छोटे छोटे उद्योग होते हैं वहाँ काम करते हैं। कैजुअल वर्कर्स हैं, जिन्हें दिहाड़ी मजदूर कहते हैं। क्योंकि अगर आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो भाई आप तो आज भी जाओगे, कल भी जाओगे, परसों भी जाओगे, आप महीने और सालों तक काम करते हैं। लेकिन जो कैजुअल वर्कर्स हैं वो रोज़ाना भी हायर हो सकते हैं, रोज़ाना का पैसा उन्हें मिलता है। और ऐसे लोग कंस्ट्रक्शन में लगे हुए हैं, ट्रेड में लगे हैं, ट्रांसपोर्ट में लगे हुए हैं। And those who work as street vendors, और गली गली में, मोहल्ले मोहल्ले में, सड़कों पर फेरी कर करके सामान बेचते रहते हैं। कपड़े वाले हैं, ठेला लगा के फल बेचने वाले हैं, सब्जी बेचने वाले हैं, घूम घूम के। हेड लोड वर्कर्स, बोझा ढोने वाले लोग भी हैं। पता चला कि ट्रक भर कर सामान आया, बोरा ही बोरा लदा हुआ है, तो आ गए यहाँ पे चार पांच लोग, पल्लेदारी करते हैं। मीन्स कि वो बोझा लाद लाद के बोरी का लेके जाएंगे, जहाँ आपने बताया है वहाँ रखेंगे और हर बोरी का कुछ पैसा लेंगे। तो ये भी लोड वर्कर्स ही हैं। गारमेंट मेकर्स हैं, कपड़ा बनाने वाले, रैक पिकर्स हैं जो कबाड़ बिनने वाले लोग होते हैं। Small scale industry also needs government support. तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को भी सपोर्ट किया जा सकता है। अच्छा, कैसे उनको सपोर्ट किया जा सकता है? प्रोक्योरिंग रॉ मटेरियल, उनके लिए रॉ मटेरियल उपलब्ध कराना, और मार्केटिंग ऑफ आउटपुट, और जो उनका सामान बन के तैयार होता है उसकी मार्केटिंग, बाज़ार में उसे बिकने में मदद करना। और इसके अलावा जो कैजुअल वर्कर्स हैं रूरल में भी अर्बन में भी, उन्हें भी प्रोटेक्शन की आवश्यकता है। तो गवर्नमेंट जो मैंने सुना है वो ये है कि उनके लिए पेंशन स्कीम उसने निकाली हुई है कि कुछ प्रीमियम आप भरते रहो तो एक उम्र के बाद आपको पेंशन मिलेगी। इसके अलावा भी गवर्नमेंट कोशिश करती है कि हमारे पास जो हमारे कैजुअल वर्कर्स हैं उनका भी डेटा हमारे पास आए तो हम कोई स्कीम उनके लिए निकालें, तो इन्हें ऐसा ना फील हो कि हम बेसहारा हैं। क्योंकि गवर्नमेंट जो होती है वो किसी भी डेमोक्रेसी में उसे हम वेलफेयर गवर्नमेंट कहते हैं। वेलफेयर गवर्नमेंट इसलिए कहते हैं क्योंकि वो लोगों के वेलफेयर के लिए होती है। लोग उसे चुनकर भेजते हैं, इसलिए भेजते हैं कि वो शासन में लोगों का ध्यान करेगी, ख्याल रखेगी। We also find that majority of the workers from schedule caste. अब यहाँ पर हम एक और केस लेते हैं कि बहुत से वर्कर शेड्यूल कास्ट के हैं, ट्राइब्स के हैं, बैकवर्ड कम्युनिटीज़ के हैं, यानी ओबीसी, तो वो भी Unorganised Sector में काम करते हैं। Besides getting the regular and low paid work, तो उन्हें भी इरेगुलर वर्क मिलता है, मतलब बराबर नहीं मिलता, लो पेड वर्क मिलता है। These workers also face social discrimination, और उन्हें सामाजिक भेदभाव भी देखने को मिलता है। अगर वो Unorganised Sector में हैं जहाँ काम कर रहे हैं तो वहाँ पे जात पात का भेदभाव देखने को मिल जाता है, तो उन्हें भी प्रोटेक्शन सपोर्ट की आवश्यकता है। तो इस तरह से Unorganised Sector में जो वर्कर्स हैं उनको सपोर्ट प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, इज दस नेसेसरी उनके इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, इनके सोशल डेवलपमेंट के लिए। उन्हें सामाजिक और आर्थिक दोनों सपोर्ट चाहिए। समाज में वो विदाउट डिस्क्रिमिनेशन रह सकें, वो सोशल उनका डेवलपमेंट में हेल्प करेगा, और उनकी इनकम अच्छी हो सके, वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो जाएगा। और जो कैजुअल वर्कर्स हैं उन्हीं के लिए तो मिनिमम सपोर्ट वेजेस गवर्नमेंट घोषित करती है, लेकिन कौन मानता है उसको? लोग कम वेजेस पे भी रखते हैं क्योंकि इतनी डिमांड है empyloyment के लिए, लोग काम पे जाना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन empyloyement oppostunities कम है, इस वजह से ऐसा होता है।
When factories close down, many once regular workers are found selling goods or pushing a cart or doing some other job. ऐसा ही होता है। लेट्स रिकॉल में यहाँ आपको बताया गया कि आपने क्या क्या सीखा अभी तक, कि किस प्रकार से हमने नेचर ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी के आधार पर Primary, Secondary और Tertiary Sector को सीखा। उसके बाद हमने और क्राइटेरियन लिए और हमने फिर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को ही ऑर्गेनाइज्ड और Unorganised Sector में हमने डिवाइड कर दिया और उससे हमें employment के बारे में जानकारी मिलती है। यानी हम यूजफुल क्लासिफिकेशन इन्हें कह सकते हैं। Classification in a useful manner that helps us to assess and study the economic structure. तो इस टेबल को आपको भरना है, इसे बहुत आसानी से आप भर सकते हैं। जैसे Primary, Secondary, Tertiary अगर नेचर ऑफ एक्टिविटी पे है तो वो नेचर ऑफ employement पे आ जाएगा ये वाला portion, nature of employement. Okay, और मोस्ट इंपॉर्टेंट कंक्लूजन, तो most important conclusion Primary, Secondary, Tertiary Sector में हमने यही निकाला कि यहाँ पे जो Primary Sector है वो employment सबसे ज़्यादा प्रोवाइड करता है, प्लस जो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है वो कम है, और Tertiary Sector तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, और Secondary Tertiary Sector में जो उनका कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में उसके रेशियो में employment नहीं है। Unorganised Sector में हमने जो प्रॉब्लम देखी वो ये देखी, ऑर्गेनाइज सेक्टर में तो रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो होते हैं, लेकिन जो Unorganised Sector है उन्हें सपोर्ट और प्रोटेक्शन की आवश्यकता है, ये हमने देखा। जॉब सिक्योरिटी नहीं रहती, एक्सप्लॉइटेशन होता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर काम करते हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर में कम है। प्रॉब्लम्स अगर हम देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे जो अंडर employment की प्रॉब्लम है, यानी कि जो हम डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी कहते हैं, उसकी प्रॉब्लम है। और यहाँ पे अगर हम प्रॉब्लम देखें तो यहाँ पे बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं, low paid, no benefits, no leaves, exploitation, और उन्हें टैकल किया जा सकता है अगर गवर्नमेंट उनके लिए प्रोटेक्टिव मेजर्स उठाती है तो। इस प्रॉब्लम को टैकल किया जा सकता है बाय क्रिएटिंग employement oppostunities, वो सब हम स्टडी कर चुके हैं। इसके बाद जो दूसरा है इसे हम अगले ट्यूटोरियल पार्ट में लेंगे कि प्राइवेट और जो पब्लिक Sectors हैं। Okay, thank you for watching the video tutorial. Your Ajeet sir says you goodbye. See you in the next video. Till then, study well and take care.